Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम मार्च और अप्रैल मंथ के जो important days हैं वो ट्रिक के साथ याद करेंगे। ये टॉपिक कोई भी कॉम्पिटिटिव Exams हो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। हर बार एक या दो नंबर का जरूर इससे पूछा जाता है। तो अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको दोबारा भी देखने की जरूरत नहीं। इस वीडियो को आप अच्छे से आपको लर्न हो जाएंगे मार्च अप्रैल मंथ के important days. सबसे पहले मार्च का जो फर्स्ट important days है वो है थर्ड मार्च। थर्ड मार्च को दो चीजें सेलिब्रेट करते हैं हम। एक तो world wild life day celebrate करते हैं और एक national डिफेंस डे सेलिब्रेट करते हैं। कैसे लर्न करेंगे, पहले देखते हैं डिफेंस डे को कैसे रिलेट करें मार्च थर्ड से। अब इसमें हमारी जो आर्मी है वो तीन तरह की आर्मी है, यानी कि जल, जो जल सेना है और थल सेना और वायु सेना, ये तीनों उसके चीफ हैं। तो तीन अलग अलग चीफ हो गए, यानी कि हम या फिर ये कह सकते हैं तीन टाइप हो गई हमारे डिफेंस की। तो हम तीन को वैसे रिलेट कर लेंगे। और मार्च, इस मार्च को हम मार्च पढ़ेंगे। जैसे जो सेना होती है वो मार्च करके चलती है, जो सेना के जवान होते हैं, यानी कि जो कदमों से कदम को मिलाकर चलती है, मार्च करती है। तो मार्च करती है और तीन ही आर्मी, तीन टाइप की आर्मी है, या फिर हम ये कह सकते हैं तीन उसके प्रमुख हैं या चीफ हैं उनके। तो ऐसे हम याद करेंगे। नेशनल डिफेंस डे कब मनाया जाता है? तीन मार्च को, क्योंकि डिफेंस की हमारी तीन आर्मी है और वो आर्मी के जवान क्या करते हैं, मार्च करते हुए चलते हैं। उसके बाद वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, ये कैसे रिलेट करें कि जो हमारी आर्मी के तीनों चीफ हैं, ये जो तीनों चीफ हैं, इन तीनों चीफ ने मार्च किया। कहाँ मार्च किया? जंगल में मार्च किया, वाइल्ड में मार्च किया। तो तीनों ने मिलकर मार्च किया वाइल्ड में, तो यानी कि तीन मार्च को क्या हो जाएगा, वाइल्ड लाइफ डे भी हम किस कब बनाते हैं, मार्च तीन मार्च को, और नेशनल डिफेंस डे भी तीन मार्च को। नेक्स्ट है हमारा आठ मार्च। आठ मार्च को हम इंटरनेशनल विमेन डे मनाते हैं। इंटरनेशनल विमेन डे को कैसे याद रखेंगे? वैसे तो जनरली लगभग को ये याद है, फिर भी इसको कैसे याद रखेंगे? अगर हम देखें तो जो साइंटिफिक सिंबल होता है लेडीज के लिए या गर्ल्स के लिए वो ये दिखाया जाता है, और जेंट्स के लिए या बॉयज के लिए ये दिखाया जाता है। लेडीज के लिए सिंबल है, अगर इसके ऊपर हम ये जीरो बना दें तो ये क्या बन रहा है, एट बन रहा है। It means eight. और मार्च, मार्च को हम माँ, एम ए से माँ आ रही है, तो माँ, माँ एक क्या है, विमेन है, तो आठ मार्च को हम विमेन डे मनाते हैं। तो आप इसके सिंबल से याद रख लेंगे कि इसको अगर हम एक जीरो और ऊपर लगा देते हैं तो आठ बनता है। तो आठ और मा, मार्च को विमेन्स डे मनाया जाता है। नेक्स्ट है फिफ्टींथ मार्च। फिफ्टींथ मार्च को हम मनाते हैं world consumer right day. World consumer right day मनाया जाता है फिफ्टींथ मार्च को, यानी कि कंज्यूमर राइट जो है, कंज्यूमर कोर्ट है, वो क्या ध्यान रखती है कि जो पैसा हम कहीं भी मार्केट में देकर आ रहे हैं, क्या जितना पैसा हम दे रहे हैं उसी वर्थ का हमें सामान भी मिल रहा है? कि ऐसा ना हो कि हम पैसे तो सौ रुपये दे रहे हैं, लेकिन जो जिस क्वालिटी का हमें वो सामान मिला है वो मान लो सौ का ना होकर वो फिफ्टी का है या टेन का है, तो इसका मतलब हमारे साथ गलत हुआ है, तो हम कंज्यूमर कोर्ट जा सकते हैं। तो जो कंज्यूमर राइट डे है वो कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को मनाया जाएगा।
नेक्स्ट है ट्वेंटी मार्च। ट्वेंटी मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस मनाया जाता है और एक स्पैरो डे भी मनाया जाता है। विश्व गौरैया दिवस भी 20 मार्च को ही मनाया जाता है। तो दो दिन मनाए, दो बीस मार्च को हम दो इवेंट सेलिब्रेट करते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं कि इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस कब मनाया, कैसे याद करें कि 20 मार्च को मनाया जाता है। एक तो 20 मार्च को हम जैसे अगर ये देखें जो स्माइली है ये क्या शो कर रही है, हैप्पी, तो आप ये याद कर सकते हो जो स्माइली है उसके आगे हमें क्या लगाना है, टू लगाना है। तो टू और स्माइली, स्माइली यहाँ जीरो जैसे ये है स्माइली गोल है जो फेस है वो, तो जीरो के आगे हमें टू लगाना है तो क्या बन जाएगा ट्वेंटी। और मार्च, मार्च मीन्स आप माँ से रिलेट कर सकते हो कि हमें माँ, हमारी जो मदर है हम चाहते हैं कि वो हमेशा हैप्पी रहे, हमेशा खुश रहे, तो माँ को खुश रखना है। और ट्वेंटी, ट्वेंटी कैसे याद रहेगा, स्माइली जो है गोल होती है उसके आगे टू लगाना है, जैसे ये स्माइली है बहुत सारी तो टू लगाने हैं सबके आगे, तो ये जीरो तो ये स्माइली हो गया, टू ये हमने लगा दिया, यानी कि ट्वेंटी मार्च को हैप्पीनेस हमने international day of happiness celebrate करना है। गौरैया दिवस कैसे याद रखेंगे, जो चिड़िया है वो हमेशा खुश रहती है, चहकती रहती है, तो हमेशा खुश रहती है। और खुशी का दिन कौन सा है, बीस मार्च है, जिस दिन माँ, जिस दिन हम चाहते हैं कि माँ हमेशा खुश रहे। और बीस हमने याद किया था कि स्माइल के आगे हमें टू लगाना है, तो बीस मार्च को हैप्पीनेस डे भी है। और जो चिड़िया है वो हमेशा चहकती रहती है, खुश रहती है, तो उसका दिन भी कब है, जिस दिन हैप्पीनेस का डे होता है, यानी कि ट्वेंटी मार्च को है। नेक्स्ट है twenty two March. Twenty two March को हम मनाते हैं वर्ल्ड वाटर डे। अब इसको कैसे याद रखें ट्वेंटी टू मार्च को, तो इसको हम ट्वेंटी टू के बजाय इसको हम बाईस पढ़ लें, बाईस हिंदी में जैसे हम लिखते हैं बाईस। और जैसे हम ये कहें कि हम वाटर डे मना रहे हैं तो वाटर की कमी सबसे ज्यादा कहाँ पर है, राजस्थान में सबसे ज्यादा कमी है। तो वहां पर जो बेटी या बहन होती है उसको बाईसा कहकर बोलते हैं। तो बाईस को हम जैसे अगर ऐसे लिख लें बाईस, तो वहां पे जो बेटी या बहन होती है वो बाईसा बोलते हैं। तो माँ ने क्या कहा, माँ ने कहा कि बाईसा पानी को बचाओ, यानी कि मार्च का महीना हो गया, माँ ने कहा, और बाईसा मीन्स बाईस, कहा कि पानी बचाओ क्योंकि पानी बहुत इंपॉर्टेंट है। बाईसा, अब ये बाईसा है जो ये मारवाड़ी लैंग्वेज है या राजस्थानी लैंग्वेज है तो वहीं बोला जाता है, इसीलिए बाईसा हमें याद रह जाएगा कि माँ कह रही है बाईसा पानी को बचाओ क्योंकि वहां पे पानी की कमी है। नेक्स्ट है तेईस मार्च। तेईस मार्च को मार्टियर डे या शहीद दिवस कहेंगे हम इसको, मनाया जाता है। तो ये तो जनरली सभी को याद है, तेईस मार्च को सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की शहीदी दिवस मनाया जाता है उनकी याद में। नेक्स्ट है twenty fourth day, sorry twenty fourth March. Twenty fourth March को हम मनाते हैं वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे, यानी कि टीबी डे मनाया जाता है चौबीस मार्च को। अब इसको कैसे रिलेट करके देखें, जैसे हम कह देते हैं किसी की माँ को टीबी हो गया है, किसी की मदर को टीबी हो गया है, तो कोई दूसरा कह रहा है कि उसकी माँ को तो टीबी हो गया है, तो कह रहा है कब पता चला, तो कह रहा है दो चार दिन पहले ही पता चला, यानी कि दो चार, जैसे हम जनरली बोल देते हैं ना आम भाषा आप बोलते हुए, दो चार दिन पहले हुआ ये काम, तो दो चार दिन पहले पता चला कि उसकी माँ को टीबी है, ट्यूबरक्लोसिस है। तो दो चार मीन्स चौबीस और माँ को है तो मार्च और टीबी है, ऐसे इसको रिलेट करके आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट है twenty seventh March. Twenty seventh March को हम मनाते हैं वर्ल्ड थिएटर डे। जो वर्ल्ड थिएटर डे है वो मार्च ट्वेंटी सेवन को मनाया जाएगा। नेक्स्ट है अब है ये अप्रैल के मंथ, वो थे मार्च के, अब अप्रैल के शुरू हो गए। सेकेंड अप्रैल, दो अप्रैल को हम मनाते हैं world autism awareness day. Autism को हम हिंदी में कहेंगे आत्मकेंद्रित जागरूक दिवस। तो आत्मकेंद्रित जागरूक दिवस मनाया जाता है। ऑटिज्म एक बीमारी है जनरली जो छोटे बच्चों में पाई जाती है। जो छोटे बच्चे होते हैं उसमें कुछ सिम्टम्स ऐसे देखें आपको कि जैसे वो स्लो रिस्पॉन्ड कर रहा है, या वो तेज आवाज से डर रहा है, या एक ही मोमेंट को बार बार कर रहा है, दूसरों से बात करने में डर रहा है, हेजिटेट कर रहा है, अकेले रहना पसंद करता है, डिप्रेशन में रहता है, यानी कि आत्मकेंद्रित, आत्म मतलब अपने आप में ही खुश है वो। तो इस तरह के सिम्टम्स होते हैं, उसको ऑटिज्म की बीमारी बोलते हैं जनरली। तो ये दो अप्रैल को मनाया जाता है। अब हम इसको कैसे रिलेट करेंगे, हम इसको ये कहेंगे जो अब हम कहते हैं कि बच्चे को जिसको ऑटिज्म है वो क्या करना पसंद करेगा, जो अपने आप के साथ ही रहना पसंद करे, दूसरों के साथ जो ना घुले मिले। तो जो अपने आप, तो जो, जो को हम यहाँ पे जो दो ऐसे, जो अगर हम जो लिखते हैं, जो और दो, जैसे साउंड लगभग नियरली सेम आ रही है, जो दो, तो जो अपने आप में ही रहे, अपने आप में ही के साथ ही रहना पसंद करे, दूसरों को नहीं, अपने। अब अप्रैल में अप आ रहा है, अप्रैल, अप्रैल तो अपने, जो अपने, तो जो से को दो पढ़ लिया हमने और अपने, तो दो अप्रैल, दो अप्रैल को क्या मनाया जाएगा, ऑटिज्म, क्योंकि जो अपने आप में ही रहे, यानी कि आत्म केंद्रित जागरूक दिवस है, तो अपने आप में ही साथ रहना पसंद करे, दूसरों के साथ ना घुले मिले, जो अपने, तो जो को दो पढ़ लिया और अप्रैल, अपने में यहाँ पे अप आ रहा है तो यहाँ पे अप्रैल। नेक्स्ट है सेवन अप्रैल। सेवन अप्रैल को मनाया जाएगा वर्ल्ड, मना, मनाते हैं हम वर्ल्ड हेल्थ डे। अब इसको कैसे रिलेट करें कि हम, आ, हम सब, हम स्वस्थ कब रहेंगे, अगर हम अपनों के साथ बातचीत करेंगे, अपनों के साथ ज्यादा रहेंगे, जो अपने लोग हैं उनके साथ ज्यादा रहें। तो अपने का मतलब एपी से अपना, एपी जहां आ रहा है तो अपना और अपना की पहले साउंड आ रही है, तो जो अपनों के साथ, साथ मीन सात, यहाँ पे सात हो गया, अपनों के साथ जितना ज्यादा टाइम आप स्पेंड करोगे उतने ही ज्यादा क्या रहोगे, हेल्दी रहोगे, हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी। तो अपनों के साथ जितना टाइम आप स्पेंड करोगे उतना ही हेल्दी रहोगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, सात अप्रैल को हम हेल्थ डे मनाते हैं।
नेक्स्ट है twenty first April. Twenty first April को हम मनाते हैं, इक्कीस अप्रैल को नेशनल सिविल सर्विस डे मनाते हैं। इसको कैसे याद रखें? जो सिविल सर्विस की एज लिमिट है, अगर आपको पता हो, वो एज लिमिट 21 से 32 साल है। यानी कि अगर आप सिविल सर्विस का एग्जाम देना चाहते हो तो कम से कम आपकी एज 21 ईयर होनी चाहिए। तो 21 ईयर होनी चाहिए, तो 21 से यहाँ याद रख लेंगे कि सिविल सर्विस के लिए कम से कम एज लिमिट 21 है, तो 21 को ही, 21 अप्रैल को ही नेशनल सिविल सर्विस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट है 22 अप्रैल, 22 अप्रैल वर्ल्ड अर्थ डे। अब 22 अप्रैल, हमने 22 को, जैसे 22 मार्च को याद किया था, 22 मार्च को हमने याद किया था कि माँ ने कहा, मार्च का मतलब माँ ने कहा बाईसा पानी बचाओ, तो यानी कि 22 मार्च को हो गया वर्ल्ड वाटर डे। अब माँ, और दूसरा क्या कह रही है, माँ पानी बचाओ, अपनी बाईसा अपनी पृथ्वी को भी बचाओ, तो अपनी से एपी और बाईसा से 22, अपनी पृथ्वी को बाईसा, अपनी पृथ्वी को बचाओ, तो अपनी पृथ्वी को बचाओ, इट मीन्स 22 अप्रैल को अर्थ डे हो जाएगा। नेक्स्ट है twenty fourth April. Twenty fourth April को है नेशनल पंचायती डे। अब इसको कैसे रिलेट करें, वैसे तो इसका कोई रिलेशन बन नहीं रहा है, लेकिन हम अगर देखें तो ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को एक फेमस क्रिकेटर का जन्मदिन है, तो आप उससे रिलेट करके देख सकते हो। सभी को पता होगा ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को सचिन तेंदुलकर का जन्मदिन है, तो आपको अपने माइंड में बिठाना है कि सचिन तेंदुलकर का जन्मदिन, बर्थडे और पंचायती राज वो एक साथ हैं, यानी कि पंचायती राज का जो दिन मनाया जाता है वो उसी दिन मनाया जाता है जिस दिन सचिन तेंदुलकर का जन्मदिन है, यानी कि सचिन तेंदुलकर तेंदुलकर का बर्थडे और पंचायती राज डे सेम होगा 24 अप्रैल। नेक्स्ट है थर्टीएथ अप्रैल। थर्टीएथ अप्रैल को होता है आयुष्मान भारत दिवस। अब थर्टीएथ अप्रैल क्या है, यानी आप ये याद रख लो कि अप्रैल का जो आखिरी दिन है, अप्रैल का आखिरी दिन, अप्रैल के आखिरी दिन में जो अपने हैं, अपने का मतलब एपी से अपने हो गए, अप्रैल के आखिरी दिन में सभी अपने आप को क्या कहते हैं, आपको आशीर्वाद दे रहे हैं कि आयुष्मान भव, आयुष्मान भव, तो आयु, आयुष्मान भारत दिवस उस दिन मनाया जाता है। स्टे हेल्दी लाइव हेल्दी, यानी कि अपने कहते हैं कि जो अप्रैल का लास्ट दिन है उस दिन अपने सभी अपने आप को क्या दे रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं कि आयुष्मान भव। तो आयुष्मान भारत कब मनाया जाएगा, थर्टीएथ अप्रैल को। ये थे अप्रैल के important days. उम्मीद करती हूँ ये आपको लर्न हो गए होंगे इस तरह से रिलेट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।